Hello friends, welcome to study pre question. इस वीडियो में हम आज कवर करने जा रहे हैं thousand most important Jharkhand GK part fifteen. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इनमें से कौन सा मशहूर क्रिकेट खिलाड़ी झारखंड का है? सही आंसर है एम एस धोनी। झारखंड के किसी भी एग्जाम में एम एस धोनी से एक या दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इन पर एक अलग से वीडियो बनाया है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो जरूर देख ले, मैंने वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महेंद्र सिंह धोनी को कब पद्म भूषण मिला? सही आंसर है 2018 में। 2007 में इनको राजीव गांधी खेल रत्न से नवाजा गया और 2009 में पद्मश्री से। नेक्स्ट क्वेश्चन, शहबाज नदीम का संबंध किस खेल से है? सही आंसर है क्रिकेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का बाएं हाथ का प्रमुख बल्लेबाज कौन था जिसने मलेशिया में अंडर 19 वर्ल्ड कप 2008 जीता? सही आंसर है Saurabh Tiwary. Next question, Mahendra Singh Dhoni के अलावा झारखंड राज्य का रहने वाला मौजूदा क्रिकेटर है? सही आंसर है Varun Aaron. Next question, Deepika Kumari ने राष्ट्रमंडल खेलों में कब स्वर्ण पदक जीता? सही आंसर है 2010 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीपिका कुमारी ने 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता, उन्हें कहाँ प्रशिक्षण दिया गया? सही आंसर है टाटा धनुर्विद्या अकादमी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा खिलाड़ी तीरंदाजी से संबंधित नहीं है? दीपिका कुमारी ये भी तीरंदाज है, रानी लक्ष्मी मांझी ये भी तीरंदाज है, जयंत तालुकदार ये भी तीरंदाज है, और अरुणा मिश्रा इनका संबंध बॉक्सिंग से है। और एक क्वेश्चन जेएसएससी में पूछता है कि जयंत तालुकदार का संबंध किस खेल से है? तो आंसर होगा तीरंदाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2016 में किस खिलाड़ी को पद्मश्री से सम्मानित किया गया? सही आंसर है दीपिका कुमारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जयपाल सिंह मुंडा का संबंध किस खेल से है? सही आंसर है हॉकी। इनसे भी बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। जयपाल सिंह मुंडा के नेतृत्व में भारतीय टीम ने 1928 ईस्वी में एम्स्टर्डम में हॉकी का स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की पहली महिला हॉकी खिलाड़ी जिसने ओलंपिक खेल में भाग लिया? सही आंसर है निक्की प्रधान। इन्होंने 2016 के ओलंपिक खेल में भाग लिया था और ये पहली महिला हॉकी खिलाड़ी है जिसने ओलंपिक खेल में भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस खिलाड़ी का संबंध हॉकी से है? सही आंसर है ये सभी, सुमराय टेटे, पुष्पा प्रधान, अंशुता लकड़ा, अनिता एक्का, ये सभी झारखंड के हॉकी खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस खिलाड़ी का संबंध मुक्केबाजी से नहीं है? मिशेल बेंजामिन लकड़ा, ये भी है। लक्ष्मी पंड्या, इनका भी संबंध मुक्केबाजी से है। दिवाकर प्रसाद, इनका भी संबंध मुक्केबाजी से है। तो ये वीरेंद्र लाकड़ा, ये गलत होगा। इन्हीं तीनों ऑप्शन को घुमा घुमा के झारखंड में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि लक्ष्मी पांड्या का संबंध किस खेल से है, दिवाकर प्रसाद का संबंध किस खेल से है, इसलिए इस तीनों नाम को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीप सेन गुप्ता का संबंध किस खेल से है? ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हो चुका है। इसका सही आंसर है शतरंज। दीप सेन गुप्ता, इनका जन्म चक्रधरपुर झारखंड में हुआ था। इन्होंने सन 2000 ईस्वी में वर्ल्ड यूथ चेस चैंपियनशिप जीता था। इसके अलावा इन्होंने 2010 में ग्रैंड मास्टर का भी खिताब जीत, जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड की पहली महिला जिसने माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की? सही आंसर है प्रेमलता अग्रवाल। इनको 2013 में पद्मश्री भी मिला है। इसके अलावा 2017 में इनको तेंजिंग नोर्गे अवार्ड से भी नवाजा गया है। इसके अलावा जेएसएससी में एक और क्वेश्चन पूछा था कि बछेंद्री पाल किस कंपनी में काम करती है? तो सही आंसर होगा टाटा स्टील। ये भारत की पहली पर्वतारोही है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर विजय प्राप्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन, पार्थो मंडल का संबंध किस खेल से है? सही आंसर है जिम्नास्टिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में आयोजित चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल के दौरान निम्नलिखित खिलाड़ियों में से किसने खेल मशाल जलाई? सही आंसर होगा दीपिका कुमारी ने। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछता है कि चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल में झारखंड को कौन सा रैंक प्राप्त हुआ था? तो सही आंसर होगा पांचवा रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन 2011 में संपन्न चौंतीसवें राष्ट्रीय खेलों का शुभंकर छुआ क्या था? तो सही आंसर होगा छुआ एक शिशु हिरन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीनन स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? सही आंसर है जमशेदपुर में। Next question, Mohan Ahuja indoor stadium कहाँ है? सही आंसर है टाटा, जमशेदपुर में। Next question, Mohan Kumar Mangalam stadium अवस्थित है? सही आंसर है बोकारो में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा स्टेडियम धनबाद में अवस्थित है? सही आंसर है Digwadih stadium. Albert Ekka stadium ये गुमला में है, शताब्दी स्टेडियम ये रांची में है और जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम ये भी रांची में है। Next question, mega sports complex कहाँ स्थित है? सही आंसर है रांची में। नेक्स्ट क्वेश्चन, रांची स्थित जेएससीए स्टेडियम में पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच कब खेला गया? सही आंसर है 19 जनवरी 2013 में इंडिया और इंग्लैंड के बीच में पहला ओडीआई मैच खेला गया था। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल स्टडी प्री क्वेश्चन को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। Thanks for watching.